साथियों नमस्कार, स्वागत है आज एक और नए video में। इस video में हम h2h survey के मुख्य बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। पिछले video में h2h survey में statment 4 कैसे भरा जाए इस पर चर्चा की गई थी। अगर आपने नहीं देखा तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video.
सबसे पहले हम अपना blo app खोलते हैं और नीचे h2h survey पर क्लिक करते हैं। h2h survey page खुलने के बाद सबसे पहले हमें ऊपर बाईं तरफ ऑल हाउसेस लिखा हुआ दिखता है और दूसरी तरफ दाहिनी तरफ जो है हमें वेरीफाइड लिखा हुआ दिखता है। उसके नीचे हम देखते हैं लिखा हुआ है section number all house count. तो इसका मतलब आपके वोटर लिस्ट में जितने भी हाउसेस हैं वो यहाँ पर आपको ऊपर दिख रहे हैं। मेरी मतदाता सूची में 218 मकान नंबर है तो 218 दिख रहे हैं। उसके नीचे सीरियल नंबर 1 लिखा हुआ है और हाउस नंबर न्यू दिख रहा है। उसके दाहिनी तरफ देखिए लिखा हुआ है number of electors in house non verified, मतलब इस घर में तीन तीन लोग ऐसे हैं जिनको मैंने अभी तक वेरीफाइड नहीं किया है। और उसके नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है सेक्शन नंबर एंड नेम, तो यहाँ पर आपका पार्ट नंबर देखिए। नीचे लिखा हुआ है ऐड पॉप सेंसस, तो इस पर मैंने एक video बना रखा है, इसमें हम statment 4 भरते हैं।
अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं।
आज हम व्यू फैमिली मेंबर पर बात करेंगे। तो हम सबसे पहले व्यू फैमिली मेंबर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारा पेज खुल जाता है। यहाँ पर सबसे पहले सीरियल नंबर 1 दिखने लगता है और उसके नीचे अप्लीकेंट का नाम, और दाहिनी तरफ देखिए हरा टिक लगा हुआ है, उसके आगे लिखा हुआ है वेरीफाइड। इसका मतलब यह है कि हम इस पर्सन को वेरीफाइड कर चुके हैं। और उसके नीचे भी देखिए लिखा हुआ है सीरियल नंबर 2 वेरीफाइड, इसको भी मैं कर चुका हूँ। तो इस परिवार में, इस फैमिली मेंबर में, इस हाउस नंबर में मैंने 2 लोगों को वेरीफाइड कर दिया है। अब बाकी 3 लोग बच रहे हैं, सीरियल नंबर 3, सीरियल नंबर 4 और सीरियल नंबर 5। जब मैं इन तीनों लोगों का verification कर लूँगा तो ये पूरा मकान नंबर मेरा वेरीफाइड हो जाएगा।
आज हम सीरियल नंबर तीन के मतदाता का verification करेंगे।
नीचे लिखा हुआ दिखाई पड़ता है number and name of assembly constituency. यहाँ पर आपकी लोकसभा विधानसभा सीट लिखी हुई दिखाई देगी। उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट, उसके नीचे पार्ट नंबर और उसके नीचे आपका सेक्शन नंबर दिखाई पड़ेगा। उसके बाद मतदाता की पर्सनल डिटेल हमें यहाँ पर दिखाई देना शुरू हो जाएगी। सबसे पहले अप्लीकेंट का नाम, उसके नीचे उसका एपिक नंबर, फिर उसका जेंडर, फिर उसका relative name, relative type, phone number और ईमेल आईडी। ये सारी चीज़ें हमें यहाँ देखने को मिलेंगी। दाहिनी तरफ हम मतदाता का फ़ोटो देख सकते हैं। फ़ोटो अगर क्लियर नहीं है तो उसको हम जूम करके बड़ा और छोटा करके देख सकते हैं। उसके नीचे हमें एज भी दिखाई देती है। अगर आपने भविष्य में कभी वेरीफाई किया है या किसी नए मतदाता का जब आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो वहाँ पर अगर आपने कोई आयु प्रमाण पत्र लोड किया है तो आप यहाँ पर व्यू अटैच्ड डीओबी पर क्लिक करके देख सकते हैं। उसके नीचे एड्रेस लिखा हुआ है, एड्रेस का भी सर्टिफिकेट आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर इसके नीचे आप भरेंगे कि मतदाता अपने निवास स्थान पर कब से रह रहा है। महिलाओं के केस में अक्सर ये होता है कि महिलाएं शादी होकर जब अपने निवास स्थान पर आती हैं तो हम उस साल को यहाँ पर लिखते हैं। उसके नीचे देखिए लिखा हुआ है on house visit applicant is found. इसका मतलब यह है कि जब आप सर्वे करने गए तो मतदाता आपको वहाँ पर प्रेजेंट मिला है, उसका परिवार वहाँ पर वो रह रहा है। अगर वो रह रहा है तो हम प्रेजेंट पर टिक करेंगे, अगर नहीं रह रहा है तो हम एब्सेंट पर टिक कर देंगे। अगर मतदाता की मृत्यु हो गई है तो हम एक्सपायर कर देंगे। अगर वो कहीं और रहने लगा है, किसी किसी और जगह शिफ्ट हो गया है तो आप शिफ्टेड पर टिक कर देंगे। अगर मतदाता किसी और भाग संख्या में रहने लगा है और उस भाग संख्या में उसका नाम आ गया है तो आप यहाँ से इसको रिपीटेड पर टिक कर सकते हैं। उसके नीचे देखिए लिखा हुआ है photograph of the elector is. यहाँ पर फोटोग्राफ आपके मतदाता का अगर सही है तो आप करेक्ट पर टिक कर सकते हैं, अन्यथा इनकरेक्ट पर आप टिक कर सकते हैं। उसके नीचे लिखा हुआ है the detail of the elector on house visit are. इसका मतलब यह है कि जब आप भ्रमण कर रहे हैं तो मतदाता की डिटेल उस समय सही है या गलत। अगर सही है तो आप सेम पर टिक कर सकते हैं, अन्यथा आप नॉट सेम पर टिक कर सकते हैं। उसके नीचे लिखा है the D O B oblique age in database and on house visit.
तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब आप सर्वे कर रहे हैं तो मतदाता की जो डेट है वो डाटाबेस के अनुसार सही है या गलत। अगर सही है तो आप सेम कर सकते हैं, नहीं सेम है तो आप नॉट सेम पर टिक कर सकते हैं। उसके नीचे लिखा है the address on house visit are. अगर एड्रेस आपका सही है, मतदाता का एड्रेस आपका सही है तो आप यहाँ पर सेम पर टिक कर देंगे। इसके नीचे लिखा हुआ है पीडब्ल्यूडी। पीडब्ल्यूडी का मतलब ये है कि अगर मतदाता के घर में कोई विकलांग या कोई भी दिव्यांग रह रहा है तो हम यहाँ पर उस उसको यस कर देंगे, अन्यथा हम उस पर नो रहने देंगे। उसके बाद मतदाता की आधार डिटेल हम यहाँ पर देंगे। अगर आपने पहले सिक्स बी फॉर्म भर दिया है तो यहाँ पर पीली पट्टी में आपको रिसीव्ड लिखा नज़र आएगा। अगर आपने नहीं दिया है, अगर आपने फॉर्म सिक्स बी नहीं भरा है तो यहाँ पर नॉट रिसीव्ड लिख के आएगा और आप यहीं से फॉर्म छः भर सकते हैं। उसके नीचे लिखा हुआ है इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर लिखा हुआ है above detail are correct and verified. अगर आपने सारी डिटेल ऊपर देखी है, जो भरी है, अगर वो सही है तो हम यस पर टिक कर देंगे, अन्यथा हम नो पर टिक कर देंगे। उसके बाद लिखा दिखाई पड़ता है रिमार्क। यहाँ पर blo अपनी रिपोर्ट लिखेगा। All detail are correct and verified. इतना लिखने के बाद अगर मतदाता आपको किसी प्रकार का डॉक्यूमेंट देता है तो हम चूज़ फाइल पर क्लिक करके आप अगर फ़ोटो लेना चाहते हैं तो फ़ोटो ले सकते हैं, अगर गैलरी में आपके है तो गैलरी से आप यहाँ पर सेलेक्ट करके उसको सबमिट कर देंगे। अंत में नीचे सबसे दाहिनी तरफ लिखा होता है प्रीव्यू। अब हम प्रीव्यू पर क्लिक करते हैं तो आप जितना भी डिटेल आपने पहले भरा हुआ है मतदाता का वो यहाँ पर दिखने लगता है। उसके बाद सबमिट पर हम क्लिक करते हैं और एक नोटिफिकेशन आपको दिखाई पड़ता है जहाँ पे लिखा हुआ है have you verified the entered information. इसका मतलब आपने जो इन्फॉर्मेशन भरी है क्या वो सही है, क्या वेरीफाइड कर रहे हैं आप। तो आप उसको अगर आप वेरीफाइड कर रहे हैं सही है तो आप ओके पर टिक कर देंगे और आपका पूरा डेटा भर जाएगा। इस प्रकार हम h2h survey को पूरा करेंगे और अंत में हमें वेरीफाइड सक्सेसफुली लिखा हुआ नज़र आएगा।